नमस्कार तो आज का जो डिज़ाइन है वो बहुत ही सिंपल सा है। joint lace बना, लगाएँगे हम गोल गले पे, वो भी एक ट्रिक के साथ। तो इसको हमने सबसे पहले जो है कुर्ती को कट कर लेना है। मैंने यहाँ पर चार इंच पे निशान लगाया है। लेस लगाने के बाद ये अपने तीन पर, तीन इंच पर ही आ जाएगा और नीचे मैंने पाँच इंच पे इसकी डीपनेस रखी है। डीप जो है वो आप जितना रखना है उससे एक इंच ज़्यादा रखना। तो इसको इस तरीके से कट कर लेंगे। कट करने के बाद हमने यहाँ पर लेस लेनी है और लेस को हमने यहाँ पर इस तरीके से लगाना है। ये हमारी कुर्ती की सीधी साइड है। तो यहाँ पर निशान लगा लीजिए या आप निशान के बिना भी लगा सकते हैं, क्योंकि उल्टी साइड पे जब हम इसको पलटेंगे तो जो ये बचा हुआ कपड़ा है आगे की तरफ उसको हमने फोल्ड करना है। तो उस हिसाब से आप रखिए। यहाँ पर मैंने आधा इंच के करीब रखा है। वो जो लेस है उसकी एक साइड पे हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो किसी भी कपड़े को खींचना नहीं है, ना ही लेस को ना ही कपड़े को। यहाँ तक हमने सिलाई लगा ली है। अब इसको हमने इस तरीके से कपड़े को उल्टी साइड के लिए टर्न कर देना है और लेस को बाहर की साइड इस तरीके से, और ऊपर एक टॉप स्टिच लगा देनी है यहाँ पर। और कपड़े को साथ साथ में जो अंदर की साइड किया था उसको फोल्ड भी करते जाएंगे। हल्का हल्का सा उसमें फोल्ड करना है और सीधी साइड से हमें इसको सिलाई लगा देनी है। बिल्कुल हल्के हाथों से सिलाई लगानी है, बिल्कुल खींचना नहीं है। अब यह सिलाई लगाने के बाद हमारा थोड़ा सा झोल आता है, उसको बिल्कुल हमने जैसे कपड़ा रखना है वैसे ही रखेंगे और इसको अच्छे से हम प्रेस कर देंगे। तो प्रेस करने के बाद ये हमारी कुछ लेस इस तरीके से आ जाएगी। अब हमने इसको उल्टी साइड पे यहाँ पर उरे पट्टी रखी है। सिलाई जो है वो हम सीधी साइड से लगाएंगे ताकि हमें लेस जो है वो दिखाई दे। लेस के एक कोने पे हमने सिलाई लगानी है। जो उरे पट्टी हमने नीचे रखी हुई है उसको हमने हल्का सा हल्का सा खींच कर रखना है। उरे पट्टी की जो चौड़ाई है वो मैंने दो इंच ली है। तो इसको इस तरीके से लगा लेंगे और इसको हमने बाहर की साइड करना है और सीधी साइड के लिए टर्न कर देना है ऐसे। जो जो हमारा लेस लगाने का फर्स्ट पहला स्टेप था, उसके बाद जब हम लेस लगा लेते हैं और पलटते हैं तो झोल आता है, उस झोल को हमने प्रेस के साथ सही करना है। तो प्रेस के साथ आप अच्छे से हम प्रेस करेंगे उसको तो अच्छे से ये सेट हो जाता है। तो हमने उरे पट्टी को इस तरीके से स्टिच कर लेना है। अब स्टिच करने के बाद इसको भी हमने प्रेस के साथ अच्छे से सेट कर लेना है। सेटिंग के बाद हमारा गला जो है बिल्कुल फिनिश होकर आएगा, अच्छे से सफाई आएगी। तो इस तरीके से हमारा गला तैयार है। आप भी ट्राई कीजिए, एक रफ़ कपड़े पर पहले ट्राई कीजिए, उसके बाद आप ओरिजिनल कपड़े पर, सही कपड़े पर बना सकते हैं। Thank you.